अस्सलामुअलैकुम। आज हम बना रहे हैं उड़द की दाल के दही भल्लों जैसी दही गुजियाँ। उसमें ड्राई फ्रूट भरकर हम उसको बनाएंगे। इसके लिए सबसे पहले हमने पाँच से छः घंटे दाल को भिगोया था और मिक्सर में उसको पीस लिया, लेकिन पीसना टाइट है एकदम, पानी डाल के नहीं पीसना है। और कुछ मेवे हमने काट लिए हैं। देखिए इतना टाइट है, इतना ही टाइट रखना है, पानी नहीं डालना है, नहीं तो वो गुजियाँ नहीं बन पाएंगी। आप देख रहे हैं मैं हाथ से दबा रही हूँ तो आटे के जैसे लग रहा है। और मैंने दो से तीन हरी मिर्च काटी हैं और थोड़े से काजू, थोड़े बादाम और किशमिश को मैंने कट किया है। एक मैंने टावल ली है, किचन टावल, उसको मैंने गीला किया और पटे पे रखूँगी मैं इसे। आप भी पटे पे रख लें या किसी और चीज़ पर रख लें, प्लेटफॉर्म पर रख लें, और या मलमल का कपड़ा भी आप ले सकते हैं। आपके पास जो मतलब सॉफ्ट अच्छा कपड़ा हो जिससे उठ के हाथ में आ जाए। किस तरह से बनाते हैं मैं आपको दिखाती हूँ। ये लेंगे, थोड़ा सा पानी हाथ में लगा लेंगे ताकि हाथ में चिपके नहीं, और एक गोल बॉल जैसा बना लेंगे। देखिए आराम से बन जाता है ये, कोई दिक्कत नहीं होती है। इस पे गीला हाथ लगाकर और इसको हाथ से बड़ा कर लेंगे। जितनी बड़ी आपको गुजिया बनाना है आप उतना बड़ा पेड़ा ले सकती हैं। मैं थोड़ी ज़रा बड़ी बड़ी बना रही हूँ, आप इसे छोटी भी बना सकती हैं। हाथ की हेल्प से इसे फैला लीजिए आराम से। बारीक बारीक फैलाना है, ज़्यादा मोटा नहीं। और मैंने हरी मिर्ची ली है, आप इसमें थोड़ा सा कोतमीर भी डाल सकते हैं। मैंने कोतमीर नहीं डाला। और ये ड्राई फ्रूट हैं, किशमिश, काजू, बादाम मैंने डाले हैं। आप जो डालना चाहें वो डालें। थोड़ा सा साइड से रख कर इसे और कपड़े को पलट देंगे, जैसे देख के आराम से हो जाता है। इस तरह से इसको पलट देंगे और हाथ से दबा देंगे। ये गुजिया का शेप आ जाएगा इसमें और कपड़ा आराम से हट जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। ये थोड़ी बड़ी गुजिया बनी है, आप छोटी भी बना सकते हैं। और बस ध्यान रहिए फटे ना गुजिया। इस तरह से अच्छे से हाथ से दबा के कर लेंगे। और इसको देखो कपड़े पे से उठाया, बिल्कुल आराम से उठ के आ जाती हैं। हमारा पैन में तेल भी गर्म हो गया है, उसमें धीरे धीरे इसको डाल देंगे। मैं आपको और बना के दिखाती हूँ इसी तरह से। आप छोटी बड़ी अपने हिसाब से बना सकते हैं, जैसा दिल चाहे आपका। ये खाने में बहुत टेस्टी होती हैं और बहुत अच्छी लगती हैं खाने में, एक नया सा वो है बिल्कुल।
देखिए, इसी तरह से आप सारी गुजियाँ बड़ी कर लेंगे, पूरी के साइज़ का बना लेंगे। छोटी भी बना सकते हैं आप, मेरी थोड़ी बड़ी बन रही हैं, आप छोटी भी बना सकते हैं। मिर्ची इसलिए डालते हैं, थोड़ा खट, तीखा और मीठा सा फ्लेवर आता है तो अच्छा लगता है। मिर्ची इसलिए डाल रहे हैं, नहीं तो आप नहीं डालना चाहें तो मत भी डालिए, वो आपकी मर्ज़ी है। आप नारियल भी डाल सकते हैं, मैंने नारियल नहीं डाला, आप नारियल का बुरादा डालना चाहें या कद्दूकस करके डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं इस तरह से। और इसको अगर शेप देना है और तो चाकू से या किसी चीज़ से काट दीजिए शेप में, तो और अच्छी गुजिया रेडी हो जाएंगी। मतलब मैं तो ऐसी फोल्ड करके डालती जा रही हूँ। देखिए इस तरह से उठाएंगे तो एकदम अच्छे से उठ के आ जाती हैं। और धीरे धीरे तेल में और मीडियम गैस पे सेकिएगा, तेज़ पे नहीं, मीडियम पर सेकना है। और इसको पानी में नमक डाल के हमने रखा है। अच्छा हाँ, मैं ये आपको बताना भूल गई, उसमें नमक नहीं डालना है। उड़द की दाल में नमक बिल्कुल नहीं डालना है। अगर आप डालना चाहते हैं तो एक चुटकी खाने वाला सोडा डाल सकते हैं ताकि उससे सॉफ्ट हो जाए। अगर नमक डालेंगे दाल में तो दाल पतली हो जाएगी और गुजियाँ नहीं बन पाएंगी। नमक बिल्कुल टच नहीं करना है। नमक हमने सिर्फ पानी में डाला है, एक चम्मच से ज़्यादा डाल दीजिए आप, और उसमें एक से डेढ़ घंटा आप गुजियों को भिगो दीजिए, वो एकदम सॉफ्ट हो जाएंगी। ये रहा हमारा दही घर में जमाया है, और इसमें हम पिसी हुई चीनी जो है दो चम्मच या तीन चम्मच, आप जितना मीठा चाहते हैं उतना डाल दीजिए और इसे मिला लीजिए। अच्छे से मिला के फेंट लीजिए इसको, दही को। पतला नहीं होना चाहिए, गाढ़ा ही होना चाहिए दही को। देखिए हमने करीब आधा घंटा ही भिगोया था दिखाने के चक्कर में, नहीं तो आप एक घंटे से कम मत भिगोइए। और थोड़ा सोडा अंदर डाल लेंगी दाल में तो और सॉफ्ट हो जाएंगी। इसको इस तरह से डिप करिए दही में, प्लेट में लगाइए। इसी तरह से आप सारी गुजियाँ बनाकर अपने कोई भी गेस्ट आए, आप एक दिन पहले भी बना सकते हैं, दो चार दिन पहले भी बना के रख सकते हैं और गेस्टों को या घर में खाने के लिए, ख़ुद के लिए बना सकते हैं। इस तरह से आप सर्व कर सकते हैं। अब देखिए मैंने दही डाला है, इसमें से निकाल ली है दही, ऊपर से भी मैं थोड़ा डाल रही हूँ। दही गाढ़ा ही रखना है, ज़्यादा पतला होगा तो फिर वो अच्छा नहीं लगता है खाने में, और गाढ़ा ही दही अच्छा लगता है। इसके ऊपर देखिए मैं क्या क्या सामान डालती हूँ। ज़ीरा पाउडर है, और सबसे पहले तो डालती हूँ मैं इमली की मीठी चटनी। ये मेरे आई बॉक्स में है, आप उसको देखना चाहते हैं तो उसका बटन दबाइए आई बॉक्स का, तो उसमें आपको दिखाई देगी। मीठी चटनी मैंने डाली, आप हरी चटनी भी इसमें डाल सकते हैं। लाल मिर्ची पाउडर थोड़ा सा डाला, और थोड़ा सा ज़ीरा, भुना हुआ ज़ीरा डाला मैंने। और थोड़ा सा काला नमक आपके पास है तो वो भी डाल सकते हैं। और ड्राई फ्रूट हैं थोड़े से कटे हुए, वो भी ऊपर से डाल दीजिए। अगर डालना चाहें गार्निश के लिए मैंने डाले हैं, आप डालना चाहें तो डालें, नहीं डालना है तो मत डालिए, अंदर तो हैं उसके भरे हुए। जब खाएंगे तो स्पून से आप कट करेंगे तो ऊपर निकल के आएंगे। देखिए ये बनाइए आप, कैसी बनी मुझे बताइए। और मेरी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिए। और मुझे बताइए आपको क्या नई रेसिपी चाहिए, मैं बनाकर आपको इंशाल्लाह ज़रूर दिखाऊंगी। देखिए ये अंदर से काजू बादाम ये सब निकल रहे हैं, दिखाई देते हैं और बहुत सॉफ्ट बनी है, बहुत अच्छी होती है। अल्लाह हाफिज़।